हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपने paytm से कोई ticket बुक करी है, ठीक है, तो आपको उसको cancel करना है, तो आप किस तरीके से cancel कर सकते हो, ठीक है। तो, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अभी तक आपने मेरे चैनल Anam Logic को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद मेरा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है नॉलेज ऑफ आसिम, दोस्तों उसके ऊपर भी विजिट करके उसे भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब दोस्तों आपको देखिए, आपने एक ticket तो बुक करवा लिया सामने वाले का, अब सामने वाला आपको बोल रहा है कि वो ticket को cancel करो, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये आपका जो प्रोफाइल है यहाँ पे आपको चला जाना है। यहाँ पे जाने के बाद थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको ऑर्डर एंड बुकिंग का जो ऑप्शन आता है इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऑर्डर और बुकिंग के ऊपर क्लिक करते हो तो आपने paytm से जो जो चीज़ें ऑर्डर करी है, चाहे वो फूड हो या तो फिर कोई चीज़ की train की ticket हो या कोई चीज़ का कोई भी चीज़ आपने अगर ऑर्डर करी है, लाइट बिल वगैरह कोई भी चीज़ हो, दोस्तों यहाँ पे आपको शो कर देगा कि आपने देखिए रिसेंटली ये ये ऑर्डर किया है करके, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं अभी आपको एक चीज़ बता दूँ कि आपको यहाँ पे देखिए कि मैंने ये इतनी सारी टिकटें बुक करी है, ठीक है। ticket बुक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कोई भी एक ticket को मैं अगर ओपन कर तो दोस्तों जैसे ही आप ओपन करते हो तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड ticket cancel और फाइल टीडीआर लिखा हुआ था। दोस्तों यहाँ पे जो cancel लिखा हुआ है ना, तो इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए सारी ticket आपको दिखाई देगी कि जो ticket को आपको cancel करना था। दोस्तों अगर फॉर एग्जांपल एक ही ticket के अंदर आपने पाँच लोगों की ticket निकाली है और पाँच में से अगर कोई एक बंदा बोलता है कि मुझे नहीं जाना है, तो सिंगल ticket भी आप यहाँ से cancel कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल तो मैंने यहाँ पर एक ही ticket निकाली और ये एक ही ticket एक ही एक ही एक ही सिंगल पर्सन की ticket निकाली है, तो और ये बंदे को क्या करना है, अभी cancel करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सिंगल इनके ऊपर क्या करूँगा, क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद प्रोसीड विथ cancellation के ऊपर क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए प्रोसीड विद cancellation के ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए your cancellation is successfully, you will receive a net refunded of five thirty rupees, ठीक है। यानी कि मुझे पाँच सौ तीस रुपये क्या है रिफंड मिल जाएगी और मेरी जो ticket है वो cancel हो चुकी है पूरी तरीके से। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने जो ticket है उसको paytm से आप cancel कर सकते हो। दोस्तों इसके बाद वाली वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि आप किस तरीके से I R C T C से आप अपने ticket को cancel करोगे। उसके लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेरा जो दूसरा चैनल है नॉलेज ऑफ आसिम, उसके ऊपर भी विजिट करके उसे भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और कोई भी दिक्कत आवे तो मुझे Instagram के ऊपर भी फॉलो करके मुझे क्वेश्चंस कर सकते हो, मैं उसके आंसर देने की कोशिश करूँगा।